Hello and welcome everyone on our YouTube channel Kapil online. उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग एकदम स्वस्थ होंगे। तो काफ़ी टाइम बाद हमारी मुलाकात हो रही है, क्योंकि पीछे 22 नवंबर को ही मेरी ज्वाइनिंग हुई थी और उसके बाद में सेटल होने में थोड़ा टाइम लग गया रूम वगैरह ढूंढने में। लेकिन अब मुझे लगता है कि रेगुलर हमारी वीडियोज़ आया करेंगी। आज की वीडियो SSC CHSL 2022 से रिलेटेड है। आप सभी जानते हो कि CHSL का NOTIFICATION OUT हो चुका है और उसमें इतने बड़े-बड़े चेंजेस किए गए हैं कि पूछो ही मत। लेकिन इस इन चेंजेस का एक ही हमें फ़ायदा हो सकता है कि अगर आप CGL और CHSL दोनों की साथ-साथ तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए ये बहुत ही अच्छा है, क्योंकि दोनों का पैटर्न और syllabus ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सेम है। थोड़ा बहुत चेंज है जो कि हम इस वीडियो में देख लेंगे, और हमें इस चेंज के हिसाब से कैसे अडेप्ट करना है अपने आप को वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। और भी जितनी भी इस NOTIFICATION की डिटेल्स हैं, जैसे सबसे ज़्यादा डाउट आपका रहता है कि SALARY इसकी कितनी होगी CHSL employ की, LDC, JSA, DEO, इनकी SALARY क्या होती है अलग-अलग एक्स सिटी, वाई सिटी और जेड सिटी में, वो इस वीडियो में देखेंगे। आपकी क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, ये किस प्रकार की इसकी जॉब प्रोफाइल है, क्या इसमें करना होता है, ये सब मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो आप इस वीडियो को ज़रूर कंप्लीट देखिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। जो भी इसमें पैटर्न बदल रहा है उसके हिसाब से मैंने आपको पहले भी बता रखा है कि आपको बुक्स भी अब बदलनी पड़ेगी। जो नए पैटर्न के हिसाब से बुक्स आ रही है वो आपको पढ़नी है। नए पैटर्न का मतलब ये नहीं है कि बिल्कुल नए क्वेश्चन हो, नहीं, नए पैटर्न का मतलब है कि जैसे जिसको ज़्यादा वेटेज दिया जा रहा है उसके ज़्यादा क्वेश्चन होने चाहिए और जिसके कम वेटेज है उसका कम, कम क्वेश्चन होने चाहिए, उस पर कम ध्यान दिया जाना चाहिए। तो वैसे जो बुक्स हैं वो आपको मैंने पहले भी बताई है। ये दो बुक्स है जो आप कर सकते हो। 42 सेट्स की ये किरण पब्लिकेशन की बुक्स आती है, हिंदी में भी अवेलेबल है और इंग्लिश में भी। ये बुक्स आप कर सकते हो। ये मुझे थोड़ी अच्छी लगी क्योंकि इसके सॉल्यूशन आपको अच्छे मिलेंगे। अगर आपने इसके सॉल्यूशन एक बार देख लिए तो उसके बाद में कहीं और आपको भटकने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वीडियोज़ में आपको कुछ खोजने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सारे सॉल्यूशन आपको इसमें मिल जाएंगे। इन दोनों बुक्स की लिंक मैं आपको नीचे प्रोवाइड करा दूंगा। और भी जो बुक्स मैं रेकमेंड करता हूँ एसएससी एग्जाम्स के लिए उन सब की लिंक आपको नीचे मिल जाएगी, वहाँ से आप देख सकते हो। इसके अलावा भी आपकी कोई क्वेरी हो तो इंस्टाग्राम पर आप मुझे मैसेज कर सकते हो, उसकी भी लिंक आपको नीचे मिल जाएगी। और अगर मेरे नोट्स चाहिए आपको मैथ, इंग्लिश, रीजनिंग, जीके के, तो वो भी आपको नीचे मिल जाएंगे, उनकी लिंक नीचे मिल जाएगी टेलीग्राम चैनल की। टेलीग्राम चैनल का नाम हमारा है KAPIL ONLINE CLASSES, वहाँ से आप मेरे नोट्स देख सकते हो। अगर आपको नोट्स बनाने नहीं आते हैं तो आप वहाँ से एक आइडिया ले सकते हो और अपने खुद के नोट्स प्रिपेयर कर सकते हो। इसके बाद में बच्चों की सबसे बड़ी क्वेरी आती है कि टेस्ट सीरीज़ हमें कौन सी लगानी चाहिए। तो देखिए टेस्ट सीरीज़ दो टाइप की लेनी चाहिए हमें। नंबर वन तो प्रीवियस ईयर के लिए, प्रीवियस ईयर के लिए अलग टेस्ट सीरीज़ होती है और जो नए टेस्ट आ रहे हैं उसके लिए अलग, नए पैटर्न के लिए अलग टेस्ट सीरीज़। प्रीवियस ईयर के लिए टेस्ट सीरीज़ आप सभी को पता ही है, बताने की ज़रूरत ही नहीं है। वो है टेस्ट बुक की टेस्ट सीरीज़, वही सारे लेते हैं और वही आपको लेनी है। इसमें आपको केवल और केवल प्रीवियस ईयर के टेस्ट ही लगाने हैं, नए मॉक टेस्ट बिल्कुल भी नहीं लगाने हैं।
इसकी लिंक आपको नीचे मिल जाएगी, वहाँ से अगर आप क्लिक करके इसको इंस्टॉल करोगे तो आपको कुछ इसमें 10% डिस्काउंट भी वापस आ जाएगा पेटीएम में। इसके बाद में सेकंड जो मॉक टेस्ट है उसका नाम है स्मार्ट कीड़ा टेस्ट सीरीज, टेस्ट जोन की टेस्ट सीरीज। ये टेस्ट सीरीज इसलिए मैं आपको रेकमेंड कर रहा हूँ क्योंकि इसके सॉल्यूशन मुझे बहुत अच्छे लगे। है ये नई टेस्ट सीरीज़, लेकिन इसके सॉल्यूशन इतने ज़्यादा अच्छे हैं कि मैं इसको रेकमेंड करने से आपको रोक नहीं पाया। खूबी इसकी ये है कि आपको सबसे ज़्यादा दिक्कत कहाँ आती है, अगर आप मॉक टेस्ट दे देते हो तो सबसे ज़्यादा दिक्कत हमें आती है उसका एनालिसिस करने में, कहाँ पर हमें हमारी गलती रह गई, कहाँ पर हमने अच्छा प्रदर्शन किया, कहाँ हमें इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। ये सब कुछ आपको इस टेस्ट सीरीज़ में, स्मार्ट कीड़ा की टेस्ट सीरीज़ में बहुत अच्छे तरीके से दिया हुआ है। तो एनालिसिस करने का झंझट आपका ये टेस्ट सीरीज लेने के बाद में ख़त्म हो जाएगा और आपको क्वेश्चन बार-बार नोट डाउन नहीं करने पड़ेंगे। सीरीज भी आप ले सकते हो। अगर ये कोड आप लगाते हो के पी, के पी हमारा ये कोड है, अगर ये लगाते हो तो आपको इसमें 15 टू 20% डिस्काउंट भी मिल जाएगा। सबसे पहले हम जान, जान लेते हैं कि वैकेंसीज इसमें कितनी है। तो देखिए वैकेंसीज आप जानते ही हो कि ज़्यादातर वैकेंसीज इसमें जो थी वो सीजीएल में चली गई है। लगभग 20,000 जो वैकेंसी थी पीएसए की वो सारी की सारी चली गई है सीजीएल में। तो इसीलिए अब सीएचएसएल में वैकेंसीज आपको देखने में कम लग रही होगी, लेकिन पिछली बार के हिसाब से एलडीसी, जेएसए और डीईओ की वैकेंसीज काफ़ी अच्छी है और उम्मीद है कि ये वैकेंसीज और भी ज़्यादा बढ़ेगी। अभी ये वैकेंसीज है 4500, 4500 वैकेंसीज है। इसके बाद में अगर आप क्वालिफिकेशन की बात करो तो एज आपकी होनी चाहिए 18 टू 27 और इसकी जो डेट है 1 जनवरी 2022 को आप 18 से ज़्यादा होने चाहिए और 27 से कम होने चाहिए। इसके बाद में अगर क्वालिफिकेशन आपकी देखी जाए तो ट्वेल्थ आपको आपकी की भी होनी चाहिए, 12वीं पास आप होने चाहिए और 1 जनवरी 2023 23 तक आपके पास ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट होना चाहिए और अगर वो नहीं है तो आप ये एग्ज़ाम नहीं दे पाओगे। इसके बाद में फॉर्म की अगर डेट की बात करें तो 6 दिसंबर से शुरू हो गया और 4 जनवरी तक ये फॉर्म चलेंगे, लगभग एक महीने का टाइम है। उसके बाद में टीयर 1 आपका जल्द ही होगा फरवरी मार्च में, और अगर ये कह रहे हैं फरवरी मार्च तो ये मान के चलो कि फरवरी में ही शुरू हो जाएगा और हो सकता है मार्च तक चले, क्योंकि ये कई शिफ्ट में आपका एग्ज़ाम होता है। इसके बाद में SALARY, सबसे ज़्यादा बच्चों का जो डाउट होता है वो SALARY से रिलेटेड होता है, क्योंकि हम सब इसीलिए काम करते हैं। तो SALARY अगर मैं बात करूं एलडीसी और जेएसए की तो इसमें एक्स सिटी में तो होती है अड़तीस हज़ार, अड़तीस के, और वाई सिटी में थर्टी सिक्स के और जेड सिटी में आपकी थर्टी फोर के के अप्रोक्स रहेगी ग्रोस सैलरी। इसके बाद में अगर मैं डीईओ की बात करूं, डाटा एंट्री ऑपरेटर, अगर ये इसकी कट ऑफ आप पास कर लेते हो तो इसमें एक्स सिटी के लिए 51 के, वाई सिटी में 47 और जेड में 44 के, चौवालीस हज़ार आपको सैलरी मिलेगी, जो कि एक बारहवीं पास बंदे के लिए एक हैंडसम सैलरी है, एक अच्छी सैलरी है। और ये मान के चलो कि अगर आप सी एच एस एल का एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लेते हो ना, तो सी जी एल का एग्ज़ाम भी आपको बहुत बड़ा नहीं लगेगा, ये भी आप आराम से क्वालिफाई कर लोगे। ऐसे काफ़ी सारे बंदे हैं जो कि सी एच एस एल क्वालिफाई करने के बाद में सी जी एल में भी आराम से अच्छी रैंक के साथ उन्होंने क्वालिफाई किया है। तो आप ये मत समझिए कि सी एच एस एल मेरे लेवल का लिए नहीं है या फिर ये मुझे नहीं चाहिए। आपको तैयारी सभी की करनी चाहिए। अगर आप छोटी पोस्ट में लग गए तो बड़ी पोस्ट में भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा। इसके बाद में हम बात करते हैं जो कि सी जी इसने एसएससी ने धमाका किया है उसके बारे में। पैटर्न कंप्लीटली चेंज हो गया है। अब की बार टीयर वन सीजीएल की तरह ही क्वालिफाइंग होगा। इसका मतलब आपको इसमें केवल पास मार्क्स लेने पड़ेंगे, लेकिन ये कोई नहीं बता सकता कि पास मार्क्स होंगे कितने। तो इसके बाद में देखिए टीयर वन में पैटर्न किस प्रकार का है, वही चार टॉपिक आपके आएंगे, इंग्लिश, मैथ, रीजनिंग और जीके। चारों 25-25 क्वेश्चन आएंगे, 100 क्वेश्चन और 200 नंबर के। Each question is of two marks, दो नंबर का एक प्रश्न हो गया। और नेगेटिव मार्किंग आपकी होगी पॉइंट फाइव नंबर की, वन फोर्थ की आपकी नेगेटिव मार्किंग होगी। इसका अब टीयर टू में देखिए आपको दो सेशन में बांटा हुआ है इसको, सेशन वन और सेशन टू। और सेशन वन को आपको तीन सेक्शन में बांटा हुआ है। ये इतने झमेले में आप मत पड़िए, सीधी सीधी बात है कि चार आपके टॉपिक हैं, मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश और जीके। इन चारों से ही आपकी मेरिट बनेगी और चारों आपके हैं 360 नंबर के, जिसमें मैथ और रीजनिंग है 60-60 नंबर की, मैथ और रीजनिंग आपकी है 90-90 नंबर की, 30-30 क्वेश्चन आएंगे, each question is of three marks. इसके बाद में इंग्लिश और जीके है आपका चार, ये 120 और 60 नंबर का, इंग्लिश 120 नंबर की और जीके है 60 नंबर की। अब सीजीएल और सीएचएसएल में यही बदलाव है बस कि सीजीएल में इंग्लिश है आपकी 35 क्वेश्चन, इसमें 40 कर दिए, और जीके के 5 क्वेश्चन कम कर दिए, जीके कम कर दिया और इंग्लिश को बढ़ा दिया। तो इंग्लिश जिसकी अच्छी है उसके लिए एक और एडवांटेज मिल गया। इसके बाद में अगर टाइम की बात की जाए तो दोनों सेक्शन में आपको एक एक घंटे का अलग अलग टाइम मिलेगा, यानी इसमें सेक्शनल टाइम आपको दिया गया है, सारा मिक्स टाइम नहीं होगा। इसके बाद में हम आ जाते हैं सेक्शन थ्री पे। अब इसके नंबर तो आपको दिख रहे होंगे 45, 15 क्वेश्चन आएंगे, each question is of three marks, तो 45 नंबर का हो गया।
लेकिन इसको आपको केवल क्वालिफाई करना है, पर ये है आपका कंपलसरी। अगर जब तक इसको नहीं करोगे तो आपके पुराने अगर 360 में से 360 भी आ गए तो भी कोई मतलब नहीं है उन नंबरों का। तो कंप्यूटर की भी आपको साथ में तैयारी करनी है, उसके लिए भी मैंने आपको बुक पहले बता रखी है, आपको स्क्रीन पर दिख रही होगी, नीचे मैं आपको लिंक भी दे दूंगा, वहाँ से आप इसको ले सकते हो। इसके बाद में आ जाते हैं सेशन टू पे। सेशन टू में आपका दो होगा, एक स्किल टेस्ट और एक टाइपिंग टेस्ट। स्किल टेस्ट होता है डीईओ के लिए और टाइपिंग टेस्ट होता है आपका एलडीसी और जेएसए के लिए। स्किल टेस्ट में पंद्रह मिनट मिलेगी और इसमें टाइपिंग के लिए आपको दस मिनट मिलेगी, और दोनों आपके लिए हैं क्वालिफाइंग। केवल आपको क्वालिफाई करना है, लेकिन इसकी तैयारी भी आपको अच्छे से करनी है। अभी से ही अगर आप दस दस मिनट रोज़ाना टाइपिंग की प्रैक्टिस करते हो तो भी अच्छे से आपकी टाइपिंग है वो कंप्लीट हो जाएगी। आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है और कम से कम किताबें पढ़नी है। मेरा यही फंडा रहता है कि कम किताबें पढ़ो और उसकी मल्टीपल टाइम प्रैक्टिस करो। ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आप प्रैक्टिस करोगे तभी होगा, जितना ज़्यादा पढ़ोगे उससे नहीं होगा। पढ़ते सारे ही हैं, वीडियो सारे ही देख लेते हैं, लेकिन वीडियोज़ आपको कम से कम देखनी है। ज़्यादा से ज़्यादा आप कह दो कि एक घंटे वीडियो आप देख सकते हो। इसके बाद में आपको मैक्सिमम टाइम आपको रिवीजन में और प्रैक्टिस करने में देनी है। प्रैक्टिस के लिए बुक्स आपको मैंने पहले ही बता दी है। इसके बाद में अगर आपको इसकी स्ट्रेटजी भी चाहिए, कंप्लीट स्ट्रेटजी CHSL की, कि आपने CHSL की प्रिपरेशन कैसे की, एसएससी के इतने सारे एग्जाम्स कैसे क्वालिफाई किए, ये आप जानना चाहते हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो या फिर इंस्टाग्राम पर मुझे डीएम कर दो पर्सनल। अगर कोई छोटा मोटा डाउट होगा तो वो मैं वहाँ पर सुलझा दूंगा, और अगर काफ़ी सारे डाउट आते होंगे तो मैं उसका एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा, क्योंकि अब मेरे पास बहुत ज़्यादा टाइम मुझे नहीं मिल पाता है। तो जितना भी टाइम मिलता है उसमें मैं कोशिश करता हूँ कि आपको अपना मैक्सिमम टाइम दे सकूँ और आपकी ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प हो सके। यही हमारे चैनल का उद्देश्य है। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही, आगे भी इसी प्रकार की वीडियोज़ आती रहेंगी और आप अपना सपोर्ट और प्यार यूं ही बनाते रहिए। Thank you very much, bye bye.